आप मेंसे जो लोग अपने विचारों और भावनाओं में बहुत ज्यादा डूबे हुए हैं, लगतार सोशल मीडिया या किसी और चीज़ पर लगे रहते हैं, मुझे लगता है आपको अपना फोन छोड़कर जंगल में टहलना चाहिए। अगर ऐसा हर दिन संभव नहीं है, तो महीने में कम से कम एक या दो दिन आपको कहीं खो जाना चाहिए। बस प्रकृती की गोद में बिलकुल अकेले रहिए। पहलिए, बैठिए, चीज़ों को देखिए। अगर आप परियाप्त ध्यान दें, तो आप देखेंगे कि आप अस्तित्तो की हर छोटी-छोटी चीज़ पर बहुत मंत्र मुग्ध हो जाएंगे, क्योंकि एक छोटी सी चीटी का निर्मान भी इतना जटिल है, कि आप और आपकी बुद्धी उसके बनने की सटीक प्रक्र प्रक्रिया को पूरी तरह से समझ नहीं पाएंगे, जिन्होंने स्रिष्टी पर अपनी नजर नहीं डाली है, वो अपनी मानसिक रचनाओं से बहुत अधिक उलजे रहते हैं, जो कि उनके विचार हैं और उसका रसीला हिस्सा भावना है, जब आपके विचार और आपकी भ पूर्ण हो जाते हैं, तो इसका मतलब है, आपके बोध में बड़ी भारी गड़वड़ है, आपने जीवन की प्रकृती को बिलकुल भी नहीं समझा है, हम बहुत सी चीज़ें जानते हैं, हम बहुत सी चीज़ें कर भी लेते हैं, लेकिन हम किसी भी चीज़ को उसकी तो यही अस्तित्व की प्रकृती है, अगर आप उस पर ध्यान दें, तो स्वाभाविक रूप से आपके अपने विचार और अपनी भावनाएं पीछे चले जाएंगे, आप तब भी उनका आनंद ले सकते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि यह कितने महत्वहीन हैं। तो यह बहुत ही महत्वपून है, कि अगर आप जीवन के अलग-अलग आयामों का अनुभव करना चाहते हैं, तो आपको गंभीरता छोड़नी होगी। आप गंभीर सिर्फ इसलिए बन गए हैं, क्योंकि आपने अपने अस्तित्व को बहुत गंभीरता से ले लिया हैं। इस ग्रह प्रणाली या सौर मंडल में हम रहते हैं, वो एक छोटा सा कण हैं, उसमें प्रिथ्वी एक सूक्ष मकण हैं, उस सूक्ष मकण में जिस थान पर या जिस शहर में आप रहते हैं, वो एक बहुत ही सूक्ष मकण हैं, उसमें आप एक बड़े आदमी औरत बन गए ह और यही कारण है कि आप जीवन के प्रती इतने गंभीर है जीवन के रूप में आपके पास बस एक छोटा सा समय है इसमें अगर आप खुद को बहुत गंभीरता से लेते हैं तो आप एक बड़ा मजाक है जीवन का रहसी ये है कि आप हर चीज़ को गैर गंभीर नजर से देखें लेकिन एक खेल की तरह इसमें पूर्ण रूप से शामिल हूँ तो जीवन को एक खेल की तरह ले अगर आप जीवन को एक खेल की तरह लेना चाहते हैं तो आपको ये समझना होगा कि आपका अस्तित्व वर्तमान समय के लिए मैतोपूर्ण है लेकिन ये हमेशा के लिए मैतोपूर्ण तभी होगा जब आप अपने वास्तविक स्वरूप के शाश्वत पहलू को छू लेते हैं ये बहुत ही छोटा जीवन है केवल उसी चीज़ को करने में जिसके आप वाकई परवा करते हैं आपका जीवन सार्थक होगा अगर आप जीवन में सच्ची भागिदारी लाना चाहते हैं खुद को पूरी तरह से अर्पित करने के लिए तो आपको कुछ ऐसा करना चाहिए जो आपके लिए वाकई माइने रखता हो ये महतवपून है कि आप उसे खोजें जब मैं कहता हूँ कि उसे खोजना महतवपून है तो आपका अपना आधा जीवन ये खोजने में नहीं बिताना है कि मेरा जुनून क्या है नहीं, आपको बस अपनी क्षमता पर काम करना है कि आप हर चीज़ को अपना बना ले जब सब कुछ आपका है ये पूरी दुनिया आपकी है ये ब्रह्मान्ड आपका है तो जब ये आपका एक हिस्सा है अब अगर आप खुद को पूरी तरह से शामिल करते हैं और लगाता अरूस चीज़ के लिए प्रयास करते हैं जो आपके लिए माइने रखती है जिसके आप पाकई परवा करते हैं तब आपका अस्तित्व ही सार्थक हो जाएगा ज़रूरी नहीं कि आपके कार्य जरूरी नहीं कि आप क्या हासिल करते हैं और क्या नहीं लेकिन आपका अस्तित्व ही सार्थक होगा क्योंकि बस सांस लेना और होना ही एक जबरदस्त घटना है यहाँ जीवन से बड़ी कोई घटना नहीं है अगर ये सार्थक नहीं है अगर यही सार्थक नहीं है, तो सार्थक क्या है?